अनीता और सुनीता दो जुड़वा बहनें थी। दोनों में एक दूसरे के लिए बहुत प्यार था। दोनों बचपन से ही एक साथ पढ़ी लिखी थी और साथ में ही स्कूल जाती थी और एक ही क्लास में पढ़ती थी। अनीता थोड़ी शैतान थी, पर सुनीता बहुत ज़्यादा सीधी थी और हमेशा अनीता की मदद करती थी। एक दिन सुनीता अपनी बहन अनीता से कहती है, अनीता, इस बार तुझे अच्छे से पढ़ाई करनी होगी, वरना तू फेल हो जाएगी। छोड़ना सुनीता, पढ़ाई तो होती रहेगी, अभी मुझे खेलने दे तू, और ना तू ही कर ले पढ़ाई, मेरे बस की नहीं है ये सब। सुनीता पढ़ाई लिखाई में बहुत आगे थी और हमेशा क्लास में फर्स्ट आती थी और दूसरी तरफ अनीता, उसकी पढ़ाई में कोई दिलचस्पी नहीं थी। ऐसे ही दिन बीतते गए और दोनों बड़ी हो गई। इसी समय अनीता को सुनीता से नफरत होने लगी, क्योंकि सब लोग अनीता से ज्यादा सुनीता को पूछते थे, चाहे रिश्तेदार हो या अनीता के दोस्त, सभी को सुनीता बहुत पसंद आती थी। एक दिन राधा अनीता और सुनीता की माँ अपनी बच्चियों से कहती है, सुनीता, अनीता, बेटियों इधर आओ, आज तुम दोनों जल्दी से तैयार हो जाना, तुम दोनों को देखने लड़के वाले आ रहे हैं। बहुत अच्छा परिवार है, उनके भी दो बेटे हैं, राम और श्याम। अगर भगवान ने चाहा तो तुम दोनों का रिश्ता वहां पर पक्का हो जाएगा। सुनीता तो इस बात से बहुत ज्यादा खुश थी कि दोनों बहनें शादी करके एक साथ रहेंगी, पर अनीता को ये बिल्कुल भी पसंद नहीं था कि वो सुनीता के साथ रहे। तभी अनीता अपने मन में सोचती है, माँ ने भी ना क्या जरूरत थी उन्हें इस सुनीता को मेरे साथ ब्याहने की, पता नहीं किस जन्म में इससे मेरा पीछा छूटेगा। सुनीता अपनी माँ की तैयारियों में मदद करवा रही थी, तभी लड़के वाले आ जाते हैं। बहन जी, हमें तो आपकी दोनों बेटियां बहुत पसंद है, हमारी तरफ से तो रिश्ता पक्का समझिए। अरे बहन जी, हमें भी लड़के बहुत ज्यादा पसंद है, हमारी तरफ से भी रिश्ता पक्का ही समझिए। अनीता इस रिश्ते से खुश नहीं थी, पर लड़का सुंदर और संस्कारी नौकरी वाला था, इस वजह से उसे हाँ करनी पड़ी। और सुनीता तो इस रिश्ते से बहुत खुश थी, क्योंकि वो अपनी बहन से प्यार करती थी और वो अब अपनी बहन के साथ ही रहने वाली थी। कुछ समय बाद दोनों की शादी हो जाती है और दोनों अपने ससुराल आ जाती हैं। बहुओं आओ, आज तुम्हारी पहली रसोई है, तो तुम दोनों अच्छे से खाना बनाना, ऐसा खाना बनाना कि लोग उंगलियां चाटते रह जाए।
अनीता और सुनीता माँ को हाँ बोलकर खाना बनाने लग जाती है। दोनों खूब मेहनत से खाना बनाती हैं और खाना सबको परोसती हैं।
अरे वाह भाई, ये खीर किसने बनाई है? बड़ी ही टेस्टी है, मन कर रहा है खाता ही जाऊं खाता ही जाऊं।
हाँ राम, तू सही कह रहा है, खीर तो बहुत ही टेस्टी बनी है, पर ये पनीर की सब्जी किसने बनाई है? बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, इसमें तो नमक मिर्ची का भी पता नहीं चल रहा है। ये खीर सुनीता ने और सब्जी अनीता ने बनाई है। शाबाश सुनीता, बहुत खूब, तुमने पहली रसोई में सबका दिल जीत लिया बेटी। और तुम अनीता कुछ सीखो अपनी बहन से, सजने संवरने से घर नहीं चलता बेटी, बाकी चीजें भी आनी चाहिए। सॉरी माँ जी, मैं अगली बार जरूर से खाना अच्छे से बनाऊंगी, वो तो बस थोड़ी घबराहट में गलती हो गई। माँ जी आप चिंता मत करिए, मैं अनीता को अच्छे से खाना बनाना सिखा दूंगी। सुनीता की तारीफ और अपनी डांट सुनकर अनीता को बहुत गुस्सा आया और वो बस सुनीता से बदला लेने के बारे में सोचने लगी। माँ को मना भी किया था, मत करो एक ही घर में हम दोनों की शादी, अब इस सुनीता की वजह से मुझे सबके ताने सुनने पड़ेंगे। यही सब सोचते हुए अनीता सो जाती है। सुबह सुनीता जल्दी उठकर कामों में लग जाती है और जल्दी जल्दी सबके लिए चाय नाश्ता बना के तैयार कर देती है और पूजा करने लग जाती है। और जैसे ही राधा उठती है और वो बाहर आती है तो वो देखकर बहुत ज़्यादा खुश होती है, पर तभी उसे अनीता की याद आती है और वो सुनीता से पूछती है, सुनीता बेटी, अनीता कहाँ है? उसने मदद नहीं की तेरी नाश्ता बनाने में? माँ जी, वो कल ना बहुत ज़्यादा थक गई थी, इसलिए शायद अभी तक सो रही होगी। आप ना बिल्कुल भी चिंता मत करिए, मैं सारा काम खत्म करके अभी उसे उठा दूंगी। हे भगवान, दोनों बच्चियां जुड़वा हैं, पर दोनों में कितना ज्यादा फर्क है। एक संस्कारी और दूसरी को सजने संवरने से फुर्सत ही नहीं है। राधा ये सोच ही रही थी कि तभी अनीता उबासियां लेते हुए कमरे से बाहर आती है और बोलती है, सुनीता, सुनीता, मेरी चाय और नाश्ता कहाँ है? जल्दी से मेरे लिए लगा दे। कि तभी उसकी नजर राधा की तरफ जाती है और वो काफी ज्यादा घबरा जाती है। महारानी, आप उठ गई? रुकिए, मैं लगाती हूँ आपके लिए चाय नाश्ता। आप बोलो तो आपको अपने हाथों से खिला दूं।
वो सॉरी माँ जी, माँ जी वो ना मैं आगे से ध्यान रखूंगी, आगे से आपको शिकायत का कोई मौका नहीं दूंगी माँ जी। अनीता बहू, सीखो अपनी बहन से, जुड़वा बहन होकर भी इसके आधे संस्कार भी नहीं है तुम में। सुनीता की तारीफ और अपनी बुराई सुनकर अनीता को बहुत गुस्सा आता है और वो अपने कमरे में चली जाती है और सुनीता को सबक सिखाने के बारे में सोचने लगती है। सोच अनीता सोच, कुछ तो सोच, इस सुनीता को तो सबक सिखाना ही पड़ेगा। हाँ, एक आइडिया, क्यों ना मैं पानी में तेल डालकर पोछा लगा दूं, जिससे सुनीता जैसे ही वहां से निकलेगी वो गिर जाएगी और कुछ दिन वो काम नहीं कर पाएगी। अनीता जल्दी से उठती है और पोछा लगा देती है और सुनीता के गिरने का इंतजार करने लगती है। अनीता, ओ अनीता, जरा एक ग्लास पानी ला देना, बहुत तेज प्यास लगी है। तभी अनीता पानी लेकर जाती है और वो भूल जाती है कि उसने वहां तेल वाला पोचा लगाया हुआ था। जैसे ही वो वहां से गुजरती है उसका पैर फिसल जाता है और वो गिर जाती है, जिससे उसके पैर में फ्रैक्चर आ जाता है। राम और श्याम अनीता को डॉक्टर से पट्टी करवाकर घर ले आते हैं। डॉक्टर ने अनीता को एक महीने का रेस्ट करने के लिए बोला था। अनीता अपनी फूटी किस्मत को कोसती रह जाती है। तभी उसकी बहन सुनीता उसके पास आती है और उससे कहती है, अनीता तू चिंता मत कर, मैं तेरा ध्यान रखूंगी, तुझे किसी भी चीज की परवाह करने की कोई जरूरत नहीं है। तभी अनीता अपने मन में सोचती है, सब कुछ हुआ तेरी वजह से है, अगर तू उस दिन गिर गई होती तो मेरे साथ ऐसा नहीं होता। बड़ी आई मेरा ध्यान रखने वाली। हाँ। इतना सब होने के बाद भी अनीता को अक्ल नहीं आई और वो अभी भी इन सब के लिए बस सुनीता को ही कोस रही थी। उसे अपनी गलती बिल्कुल भी नहीं दिखाई दे रही थी और बेचारी सुनीता उसके लिए काफी ज्यादा परेशान थी। उठो अनीता, खाना खा लो, मैं तुम्हारे पसंद का खाना बनाकर लाई हूँ। सुनीता अनीता का बिल्कुल एक माँ की तरह ध्यान रख रही थी। उसे खाना खिलाना, समय से दवाई देना और सभी काम सुनीता ही करती थी। ये सब देखकर अनीता को अपनी गलती का एहसास होने लगा। सुनीता, एक बात बोलूं? बहन, तू क्यों मेरा इतना ध्यान रखती है? मैं तो तुझसे ठीक से बात भी नहीं करती हूँ और बस हर समय तुझसे लड़ाई करती रहती हूँ। तो क्या हुआ अनीता, तू तो मेरी बहन है और अगर बहन एक बहन से लड़ाई नहीं करेगी तो तू किससे लड़ाई करेगी? तू तो मेरी प्यारी बहन है ना, तेरी बात का मैं बुरा थोड़ा मानूंगी पागल। ये सुनकर अनीता की आंखों में पानी भर आता है। वो कहाँ सुनीता के साथ बुरा करती जा रही थी और यहाँ सुनीता के मन में उसके लिए इतना ज्यादा प्यार है। सुनीता बहन, मुझे माफ कर दे, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है जो मैंने तेरा बुरा चाहा, हमेशा तुझसे मैं जलती रही।
अरे कोई बात नहीं अनीता, तू रो मत, पगली मुझे भी रुलाएगी क्या? तू सब कुछ भूल जा और जल्दी से बस ठीक हो जा, समझी ना? अब अनीता अपनी गलती में सुधार कर लेती है और अनीता के साथ अच्छे से रहने लगती है। वो भी अब सुनीता से खाना बनाना और घर के सारे काम सीख लेती है, जिससे अब राधा भी अनीता को पसंद करने लगती है। हेलो दोस्तों, ये थी हमारी आज की कहानी। आपको हमारी कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। अगर ये कहानी आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करके और अपने दोस्तों के साथ में ज़रूर से शेयर कीजिएगा। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Thank you, bye bye.